हेलो 42, अभिवादन आपका XZimer के इस नए वीडियो में। आपके चेहरे को इवन बनाने के लिए कंपनियां कई और तरीके इस्तेमाल करती हैं। ये अपने प्रोडक्ट में ऐसे इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करती हैं जो आपके स्वास्थ्य के लिए इतने खतरनाक हैं कि यदि आप इनके नुकसान जान पाएंगे तो आप इन प्रोडक्ट्स को कभी इस्तेमाल नहीं करेंगे। आपका फाउंडेशन ब्रांड कितना है आपके लिए सुरक्षित, यही है आज के इस वीडियो का विषय, जिसमें आज आप जानेंगी सबसे सुरक्षित फाउंडेशन ब्रांड्स कौन से हैं ये, और इसके अलावा भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। और आज का यह वीडियो हमने समर्पित किया है प्रज्ञा राउत को। इस वीडियो को बनाने के लिए हमने बाजार में उपलब्ध फाउंडेशन ब्रांड को उनके इंग्रेडिएंट के आधार पर अच्छे से खराब के क्रम में तीन कैटेगरी में बांटा है। तो आइए अब बात करते हैं कैटेगरी थ्री की। इस कैटेगरी में हमने ऐसे ब्रांड्स को रखा है जो भारतीय बाजार में सबसे ज्यादा दिखने और बिकने वाले हैं। इन ब्रांड्स ने नैतिक मूल्यों को इसलिए ताक पर रख दिया है क्योंकि सरकार ने इस विषय पर कोई दिशा निर्देश ही नहीं बनाया है। ये ऐसे नामी ब्रांड हैं जिन्होंने इंग्रेडिएंट लिस्ट लिखी ही नहीं है। इन ब्रांड्स में कंपनियों ने क्या मिला रखा है ये तो सिर्फ बनाने वाले ही जानते हैं। और इस कैटेगरी के ब्रांड हैं Lakme nine to five foundation, Maybelline New York Fit Me foundation, Oriflame BB and CC cream, Pond's BB cream, Insta Glow complexion care foundation, Revlon photo ready insta filter foundation, NYX professional makeup total control drop foundation, Colouressence high definition foundation, Wet n Wild photo focus foundation, Nykaa skin shield anti pollution matte foundation, Mac Studio fix fluid S P F fifteen, L'Oreal Paris foundation. और मजेदार बात यह है कि ऑर्गेनिक होने का दावा करने वाले बायोटेक के फाउंडेशन ब्रांड में भी इंग्रेडिएंट लिस्ट गायब है। वहीं लोटस ने तो एक और ही कमाल कर दिया है। इन्होंने अपने फाउंडेशन ब्रांड को ऑर्गेनिक होने का प्रमाण पत्र नायका से दिला रखा है। यह तो ऐसा ही है कि दुकानदार जो ब्रांड बेच रहा है उसको आंखें मूंद कर सर्टिफिकेट बांट रहा है। तो इंग्रेडिएंट लिस्ट के अभाव में कंपनियों ने इन प्रोडक्ट्स में जहर मिलाया है या अमृत, यह किसी को नहीं पता। वैसे भी अमृत पृथ्वी पर तो है ही नहीं। तो भाइयों बहनों, अगर आपको अपने से है प्यार तो इन प्रोडक्ट्स से आपको करना चाहिए इनकार। और आप भी हमें कमेंट करके बताइएगा कि इन कंपनियों ने अपने प्रोडक्ट्स में क्या मिलाया होगा। और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी टू की। और कैटेगरी टू में हमने जिन ब्रांड्स को रखा है उनके नाम है Bobbi Brown foundation, Minali conceal plus foundation, Sugar cosmetic के foundation brand, colour bar Aquafeel pro foundation, Makeup Revolution fast base stick foundation, Blue Heaven high coverage foundation, Inveda BB cream, Nutri Glow BB cream और Iba Halal care pure skin liquid foundation. तरह तरह के अच्छे सर्टिफिकेट जैसे हलाल, वीगन, पैराबिन मुक्त होने का दावा करने वाले ईबा हलाल का प्रोडक्ट भी हानिकारक केमिकल्स से मुक्त नहीं है। इन ब्रांड्स को बनाने के लिए जिन टॉक्सिक केमिकल्स का इस्तेमाल किया गया है, उनमें हम इस वीडियो में कुछ केमिकल्स की ही चर्चा कर रहे हैं, जैसे फिनॉक्सीएथेनॉल। इस केमिकल का इस्तेमाल बैक्टीरिया को मारने के लिए किया जाता है और यह कॉस्मेटिक को स्टेबलाइज करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। फिनॉक्सीएथेनॉल एक टॉक्सिन है जो kidney, urinary bladder, reproductive system और आंखों के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। फिनॉक्सीएथेनॉल से नर्वस सिस्टम में ब्रेन डिजनरेशन और रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी डैमेज हो सकता है, जिससे टेस्टिकुलर एट्रोफी भी हो सकती है। इसीलिए जापान और यूरोपीय यूनियन ने इस केमिकल का इस्तेमाल कॉस्मेटिक्स में बैन कर रखा है। इसके अलावा इनमें से कई ब्रांड्स में मिला है डाइसोडियम एडिटा और यह इतना नुकसानदायक है कि इससे अनीमिया, खून में कैल्शियम की कमी, नसों में खून का जमना, बुखार व अन्य बीमारियां हो सकती हैं। इसके अलावा डाइमेथिकॉन भी कई ब्रांड का हिस्सा है। यह सिल्का है जो फाउंडेशन को सिल्की और स्मूथ टेक्सचर का बनाए रखने के लिए जरूरी होता है। यह त्वचा द्वारा एब्जॉर्ब नहीं किया जाता और स्किन पोर्स को ब्लॉक करके यह ब्लैक हेड्स की समस्या को बढ़ाने के लिए जिम्मेदार माना जाता है। इसके अलावा यह आंखों और त्वचा के लिए भी नुकसानदायक है। यह इतने खतरनाक हैं कि इससे चेहरे, मुंह, होंठ और जीभ पर भी सूजन हो सकती है। इसके अलावा इबा हलाल और अन्य ब्रांड्स में बीएसटी भी मिला है। ब्यूटाइल हाइड्रोक्सी टोलुइन नाम का यह पदार्थ लीवर और किडनी पर घातक प्रभाव डालता है। साथ ही स्किन पर अप्लाई करने से यह लंग्स टिश्यू को भी काफी नुकसान पहुंचाता है। इसी वजह से BST Australia, Canada, New Zealand, Japan और यूरोप में बैंड है। इसके अतिरिक्त इन ब्रांड्स को बनाने के लिए आर्टिफिशियल परफ्यूम का भी खूब इस्तेमाल किया जाता है। क्रीम को सुगंधित बनाने के लिए कई सारे सिंथेटिक केमिकल्स इस्तेमाल में लाए जाते हैं। परफ्यूम पेट्रोकेमिकल से बनते हैं और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही नुकसानदायक होते हैं। इनको बनाने के लिए फाथालेट्स नाम का एक खतरनाक केमिकल इस्तेमाल किया जाता है जो कि एंडोक्राइन डिस्टर्बर है। इसके अलावा बेंजीन डेरिवेटिव, एल्डिहाइड और टोलुइन जैसे केमिकल कार्सिनोजेंस होते हैं। अर्थात अगर आप इन ब्रांड्स को अपने त्वचा पर लगाते हैं तो यह संभव है कि यह आपको कैंसर जैसी बीमारी दे सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये इंडोक्राइन सिस्टम को प्रभावित करते हैं, जिससे पीसीओएस, प्रेगनेंसी होने में समस्याएं, स्पर्म काउंट का कम होना, थायराइड और इंसुलिन के निर्माण में बाधा पड़ने जैसी समस्याओं से आपका सामना हो सकता है। तो अगर आपको इंजेक्शन से लगता है डर या आप अपनी मेहनत की कमाई फालतू के इलाज में नहीं गंवाना चाहते तो मेरी आपको यही सलाह है कि आपको कैटेगरी टू के प्रोडक्ट से दूरी बनाकर रखनी चाहिए। और आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और क्या इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना फाउंडेशन ब्रांड बदलना चाहेंगी।
और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी वन की। इस कैटेगरी में हमने ऐसे ब्रांड्स को रखा है जिनका इस्तेमाल आप बेफिक्र होकर कर सकती हैं। इनको बनाने के लिए किसी भी प्रकार के टॉक्सिक इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल नहीं किया गया है और इन प्रोडक्ट्स को सभी स्किन टाइप के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। समस्या यह है कि अभी भी भारतीय बाजार में ऐसे फाउंडेशन ब्रांड बहुत कम हैं जो स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक ना हो और उनकी कीमत भी कम हो। कैटेगरी वन में शामिल ब्रांड्स थोड़े महंगे जरूर हैं, पर ध्यान रखिएगा कि सस्ते ब्रांड से आपके स्वास्थ्य पर जो नुकसान पहुंचता है उसकी तुलना में ये ब्रांड थोड़ा महंगे होने के बावजूद आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो आइए अब बात करते हैं कैटेगरी वन के ब्रांड के बारे में, जानते हैं दूसरे फाउंडेशन ब्रांड के बारे में जो है just herb skin tint. Indian kunduz, जावित्री और उशीर जैसे हर्ब से बना यह ब्रांड आपकी त्वचा की रंगत निखारने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसमें मिला कुंडूज हर्ब स्किन को प्राकृतिक तरीके से मॉइस्चराइज करता है, साथ ही जावित्री त्वचा को हाइड्रेट करके पिगमेंटेशन, एक्ने करता है। उशीर प्राकृतिक तरीके से त्वचा की रंगत निखारता है और साथ ही आपके त्वचा को प्राकृतिक तरीके से मॉइस्चराइज भी करता है। और आइए अब बात करते हैं तीसरे ब्रांड के बारे में जो है Ruby organic skin tint mattifying foundation. इसको बनाने के लिए इस्तेमाल किया गया है रोज सिप ऑयल, जो कि विटामिन ए और सी से भरपूर है और इसके इस्तेमाल से कोलेजन का निर्माण होता है और चेहरे की रंगत बढ़ती है। और वहीं इसमें मिला रोबस्टा रेसिन एक बेहतरीन एंटी माइक्रोबियल हर्ब है, साथ ही यह त्वचा को बिना किसी दुष्प्रभाव के दाग धब्बों से मुक्त करता है। इस ब्रांड को बनाने के लिए मिनरल ऑयल की जगह वेजिटेबल ऑयल इस्तेमाल किया गया है, इसीलिए यह ब्रांड सेंसिटिव स्किन वाले लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद है और इन तीनों ब्रांड को सभी स्किन टाइप के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। पूरी तरह vegetarian, paraben, silicones, lead, DEA, TEA, phthalate, SLS, SLES, mineral oil, petroleum products और सिंथेटिक फ्रेग्रेंसेस से मुक्त ये ब्रांड आपकी त्वचा के साथ साथ आपकी स्किन के लिए भी लाभदायक है। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त और इस विषय से संबंधित आपकी प्रतिक्रियाओं का रहेगा इंतजार। आप कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और किसी से शेयर भी जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार। कैटेगरी वन के इन प्रोडक्ट्स को खरीदने के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकती हैं, परचेज लिंक हमने वहां दे रखा है। कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स जैसे काजल और लिपस्टिक के वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर रखे हैं, आप इन वीडियोस को आई बटन पर क्लिक करके देख सकती हैं। और वीडियो के अंत में डिस्क्लेमर यह है कि इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे किसी व्यक्ति या संस्था ने नहीं कहा है और मैंने किसी को भी फायदा या नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से इस वीडियो को नहीं बनाया है। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ आम जन तक सही जानकारी उपलब्ध कराना है। कैटेगरी वन के किसी भी प्रोडक्ट का मैं स्वयं इस्तेमाल नहीं करता, पर यह संभव है कि कैटेगरी वन के प्रोडक्ट का इस्तेमाल मेरे परिवार के सदस्य करते हों। और अगर आपको ऐसे वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकती हैं। इससे पहले भी हमने ऑर्गेनिक लिपस्टिक और काजल ब्रांड्स के वीडियो अपलोड किए हैं। अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा है तो लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, आप इसे भी देख सकती हैं।